ओमशान्ती एक बार की बात है एक किसान था इस वारवे फसल कम होनी की वज़ा से चिंति था परिसान था घर में रासन 11 महीने तक चल सके उतना ही था बाकी एक महीने का रासन कहां से इंतजाम होगा या चिंता उस किसान को बार-बार सता रही थी किसान की बहु का ध्यान जब उनकी ओर गया तो उनसे उन्होंने पूछा पिता जी आज कल आप किसी बात को लेकर चिंतित नजर आ रहे हैं तब किसान ने अपनी चिंता का कारण बहु को बताया किसान की बात सुनकर बहू ने उन्हें अस्वासन दिया कि वे किसी भी बात की चिंता ना करें उस एक महीने के लिए भी अनाज का इंतजाम हो जाएगा जब पूरा वर्स उनका आराम से निकल गया तब किसान ने पूछा कि आखिर ऐसा कैसे हुआ तो बहू ने कहा पिता जी जब से आपने मुझे रासन के बारे में बताया तब ही से मैं जब भीर सोई के लिए अनाज निकालती उसी में से एक दो मुठी हर रोज बापस कोठी में डाल देती बस उसी की बज़ा से ग्यारा महीने का इंतजाम हो गया इसलिए इंसान के जीवन में चाहे कितनी भी बड़ी समस्या आ जाए लेकिन हमें समस्या सरूप नहीं समाधान सरूप बनना है समस्या का चिंतन करके दुखी होने की बज़ाए सोच सोच कर खुद को चिंता में डालने की बज़ाए भगवान को सौप कर उसके संग रहकर समाधान का चिंतन करना है तभी हर समस्या में विजय निश्चित है हल निश्चित है कोई बात नहीं सब ठीक हो जाएगा इस तरह से समाधान स्वरूप बनों तो जीवन में हर समस्या बड़ी से बड़ी समस्या भी टल जाएगी खतम हो जाएगी ओम शांती